Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव के लिए BJP उम्मीदवारों की पांचवी लिस्ट जारी होने के बाद से राज्य में BJP का विरोध रुकता नहीं दिख रहा है। वहीं BJP की लिस्ट में सिंधिया समर्थकों को टिकट ज्यादा मिलने से BJP में गुटबाजी तेज हो गई है, जिससे BJP की राज्य में मुश्किलें बढ़ती दिखाई दे रही है। तो आखिर BJP ने कितने सिंधिया समर्थकों को दिया है टिकट, जिससे BJP में मच गया है कलह, देखते हैं इस रिपोर्ट में। Madhya Pradesh में 17 नवंबर को मतदान होना है, जिसके लिए सभी पार्टियों ने अपने अपने उम्मीदवारों को मैदान में उतार दिया है। लेकिन BJP ने जैसे ही उम्मीदवारों की पांचवी लिस्ट जारी की, तब से BJP की मुश्किलें प्रदेश में बढ़ गई है। कई नेता BJP से बगावत भी कर चुके हैं और कई नेताओं ने तो पार्टी कार्यालय में तोड़फोड़ भी किया है। BJP की पांचवी लिस्ट आने पर सबकी नजरें केंद्रीय मंत्री Jyotiraditya Scindia पर थी, लेकिन उनका नाम इसमें भी शामिल नहीं था। हालाँकि सिंधिया गुना शिवपुरी संसदीय सीट की आठ विधानसभा सीटों में से बमोरी, अशोकनगर, मुंगावली और कोलारस समेत चार सीटों पर अपने समर्थक नेताओं को टिकट दिलाने में कामयाब रहे। ग्वालियर, चंबल संभाग, मालवा, निमाड़ जैसे Madhya Pradesh के दूसरे हिस्से को भी मिला दे तो सिंधिया समर्थक 28 मंत्री विधायकों में से 22 को BJP ने टिकट दे दिया है, जिससे BJP में घमासान शुरू हो गया है। हालाँकि BJP ने सिंधिया समर्थक और भिंड की मेहगांव सीट से मौजूदा विधायक और नगरीय प्रशासन राज्य मंत्री OPS Bhadoria का टिकट काट दिया है। उनकी जगह पूर्व विधायक Rakesh Shukla को प्रत्याशी बनाया गया है। 2018 के चुनाव में कांग्रेस के टिकट पर OPS Bhadoria ने भाजपा प्रत्याशी Rakesh Shukla को 25,814 वोटों से हराया था। बाद में OPS Bhadoria सिंधिया के साथ कांग्रेस छोड़ करके भाजपा में शामिल हो गए। OPS Bhadoria की टिकट कटने से भदौरिया सिंधिया और भाजपा से नाराज हैं, जिससे वो बगावत करने की सोच रहे हैं। हालाँकि सिंधिया के समर्थकों को टिकट मिलने से BJP में बगावत तेज हो गई है, जिससे BJP में गुटबाजी की हवा भी तेज हो गई है। अब देखना होगा कि BJP इस बगावत की मुसीबत से कैसे बाहर आती है। db live ki report.